नमस्कार दोस्तों, TIWARY classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में jaishankar prasad द्वारा रचित एक बहुत ही महत्वपूर्ण नाटक स्कन्दगुप्त, इसी का प्रमुख पात्र और इसका जो कथासार है अर्थात सारांश है, इसको समझ लेंगे। आप जानते हैं कि ये नाटक जो है इसमें बहुत सारा पात्र है, बहुत सारे प्रसंग है, इसीलिए इसका अगर समरी ठीक से नहीं पता रहेगा तो इससे संबंधित जो भी प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं उसको समझने में काफ़ी दिक्कत हो जाती है। इसीलिए इसका कथासार को समझ लेना आवश्यक है। इस वीडियो में मैं प्रयास किया हूँ कि एकदम संक्षिप्त रूप से कथासार को प्रस्तुत किया जाए, लेकिन इस नाटक से संबंधित जो कथ्य है या कथानक है वो स्पष्ट हो जाए। तो कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन उसको पहले देख लेते हैं, फिर हम लोग इसके प्रमुख पात्र और जो इसका सारांश है उसको देखेंगे। तो ये स्कन्दगुप्त नामक जो नाटक है, तो आप जानते हैं कि यह एक ऐतिहासिक नाटक है जो कि 1928 में प्रकाशित हुआ था। इस नाटक में ऐतिहासिक दृष्टि के साथ-साथ राष्ट्रीय चेतना का भावना को भी दिखाया गया है। ये जो नाटक है इसमें गुप्त वंश के सन 455 से लेकर 466 ईस्वी तक के 11 वर्षों का वर्णन है। आप जानते हैं कि गुप्त वंश भारत का एक बहुत ही प्रभावशाली वंश था और उसी का एक नायक ना स्कन्दगुप्त, जिसको आधार बनाकर ये रचना लिखी गई है। इस नाटक में लेखक ने गुप्तकालीन संस्कृति, इतिहास, राजनीति, संघर्ष, पारिवारिक कलह एवं षड्यंत्रों का वर्णन किया है। स्कन्दगुप्त हुनों के आक्रमण से हूण युद्ध की समाप्ति तक की कहानी है। अर्थात जो ये 455 ईस्वी से 466 ईस्वी अर्थात कुल 11 वर्ष की ये कहानी है। यह नाटक देशभक्त, वीर, साहसी, प्रेमी स्कन्दगुप्त, जो कि विक्रमादित्य के नाम से भी जाने जाते थे ना, तो उसी के जीवन पर आधारित एक ऐतिहासिक नाट्यकृति है या फिर कह सकते हैं नाटक है। स्कन्दगुप्त में कुल 5 अंक है जिसमें 33 दृश्य है और अगर गीतों की संख्या की बात की जाए तो इसमें 17 गीत है।
अब इस नाटक के प्रमुख पात्रों को जान लेते हैं। तो जो एकदम सर्वप्रमुख पात्र है या फिर नायक है तो वो हो गया स्कंदगुप्त, जिसके बारे में ये नाटक लिखा गया है। और ये स्कंदगुप्त कौन है? तो उस समय जबकि मगध के सम्राट कुमार गुप्त थे, है ना, तो ये कुमार गुप्त का पुत्र है, युवराज है, जिसको विक्रमादित्य के नाम से भी जाने जाते हैं, जो देश प्रेमी है, नीतिज्ञ है, स्वाभिमानी है, वीर योद्धा है और स्त्रियों का सम्मान करने वाला है। तो जो प्रमुख पात्र या प्रमुख चरित्र वो हो गया स्कंदगुप्त, कुमारगुप्त मगध का सम्राट हो गया, या फिर महादंडनायक भी ये हैं। कुमारगुप्त की दो रानियां, बड़ी रानी का नाम देवकी है ना, और छोटी रानी जो है तो छोटी रानी का नाम अनंत देवी। बड़ी रानी जो है वो शांत स्वभाव की, स्वाभिमानी, राज्य के हितैषी, और जो स्कंदगुप्त जिसके बारे में बात कर रहे हैं वो क्या है, स्कंदगुप्त की माँ है। तो ये देवकी हो गई कुमारगुप्त की बड़ी रानी, और अनंत देवी ये छोटी रानी जो कि पुरुगुप्त की माँ है, है ना, जो कि कुटिल प्रवृत्ति की है। ये न्याय संगत न होते हुए भी अनंत देवी चाहती थी कि उसका जो बेटा है पुरुगुप्त वही क्या बने, राजा बने, और इसके लिए वो षड्यंत्र रचती है और षड्यंत्र रच के अंततः जो राजा कुमारगुप्त है उसका हत्या भी करा देती है। तो इस तरह से आप खलनायक पात्र कह सकते हैं इस नाटक का। वैसे ही गोविंद गुप्त, तो गोविंद गुप्त कुमारगुप्त का भाई है। पर्णदत्त जो कि मगध का महानायक या फिर आप उसे सेनापति भी कह सकते हैं। चक्रपालित जो कि पर्णदत्त का पुत्र है और इधर स्कंदगुप्त का वो मित्र भी है। वैसे ही बंधु वर्मा, तो ये सब जो हम लोग देख लिए ये मुख्यतः कहाँ के थे, तो मगध राज्य के जो मेंबर थे वो सब के बारे में है ना। अब यहाँ पर क्या है, बंधु वर्मा जो मालव देश का राजा थे, है ना, तो बंधु वर्मा वहाँ के राजा, भीम वर्मा बंधु वर्मा का भाई, जयमाला बंधु वर्मा की पत्नी या फिर मालव की रानी, देवसेना, ठीक है, ये जो देवसेना है इसको आप इस नाटक की नायिका कह सकते हैं, काहे कि ये और स्कंदगुप्त एक दूसरे को प्रेम करते थे। हाँ, ये जरूर था कि ये दोनों का प्रेम निष्काम था और अंत तक निष्काम ही बना रहा। तो ये देवसेना क्या है, नायिका है, जो कि मालव देश के जो राजा थे बंधु वर्मा, उसी की ये बहन है। विजया, यह भी मालव देश से ही संबंधित है, है ना, जो कि धन कुबेर की कन्या है, है ना, अर्थात इसके पास बहुत सारा धन भी था। ये क्या है, आसक्त भी हो गई थी स्कंदगुप्त के प्रति, लेकिन बाद में फिर से वो समझ जाती है और बाद में ये स्कंदगुप्त को अपना धन देकर सेना बनाने के लिए मदद भी करती है। वैसा ही मातृगुप्त, ये भी एक है जिसको क्या बोलते हैं, काव्यकर्ता कालिदास, है ना, दोनों एक ही नाम है, वही जाने जाते हैं। प्रपंच बुद्धि है जो बौद्ध कापालिक है, कुमारदास या फिर धातुसेन जो कि सिंघल का राजकुमार, भट्टार्क, है ना, ये नाम फिर से एक बार प्रमुख है, है ना। तो भट्टार्क जो है तो वो क्या है, अनंत देवी का जो विद्रोह में साथ दिए थे, जो बताया ना कि ये विद्रोह किए थे, एक षड्यंत्र रचे थे और जो वहाँ के राजा थे उसका हत्या भी करा दिए, है ना। तो इसमें ये भी क्या था, साथ था। लेकिन भट्टार्क का कैरेक्टर इस तरह से है कि पहले तो ये षड्यंत्रों में साथ था, है ना, बहुत गलत कार्य किया, लेकिन बाद में क्या होता है, इसका हृदय परिवर्तन हो जाता है और अंततः ये स्कंदगुप्त के साथ हो जाता है। कमला, हाँ, ये भट्टार्क की जननी है, है ना। और खिंगिल, ये खिंगिल है जो हून आक्रमणकारी, जिसके बारे में बात किया जा रहा है कि इसी दौरान क्या हुआ, हूनों का आक्रमण हुआ। अब अगर कथा वस्तु की बात करें तो अभी हमने देखा कि ये नाटक जो है ये पांच अंकों में विभाजित है। तो पहले अगर पहला अंक जो है इसके कुछ बातों को पहले हम लोग देख लेते हैं। तो इसमें दिखाया गया है कि जो गुप्त साम्राज्य में आंतरिक विरोध चल रहा है, या फिर आप कह सकते हैं कि पारिवारिक विरोध को दिखाया गया है। हमने देखा कि कुमार गुप्त जो यहाँ के क्या थे, महाराज थे, उनकी दो रानियां थी, है ना। कुमार गुप्त हमेशा प्रयासरत रहे कि कैसे शांति को बरकरार रखा जाए, लेकिन परिस्थितियां ऐसी बन रही थी कि शांति बरकरार रखना क्या था, मुश्किल हो रहा था। कुमार गुप्त की दो रानियां थी, देवकी और अनंत देवी। तो जो छोटी रानी अनंत देवी वही क्या कर रही थी, कुमार गुप्त के खिलाफ षड्यंत्र रच रही थी, है ना। तो अंततः इसमें कुमार गुप्त की हत्या भी हो जाती है। तो एक पारिवारिक अशांति है ना, एक आंतरिक कलह, साथ ही असमय महाराज की मृत्यु हो जाना, ये भी एक समस्या खड़ी किया। साथ ही जो विदेशी थे, अर्थात जो हून आक्रमणकारी थे, तो उसका भी आक्रमण, तो मिला जुला के जो स्थिति था वो बहुत अच्छा नहीं था। ऐसे में अगर कोई मानिए नायक होता है, जैसे कि स्कंदगुप्त है, तो उसका जो दायित्व है, कर्तव्य है, वो स्वाभाविक रूप से क्या हो जाता है, बहुत ही बढ़ जाता है और उसका एक साथ में बहुत सारा काम करना होता है। पहला, जो पारिवारिक विद्रोह है उसको क्या करना, शांत करना। साथ ही आर्यव्रत के गौरव की रक्षा करना, अर्थात अपना जो राज्य है, अपना जो देश है, उसको विदेशी आक्रमणकारियों से क्या करना, रक्षा करना। ठीक है। इसी समय जो पुरुगुप्त, ठीक है, तो पुरुगुप्त कौन हो गए, अनंत देवी का जो पुत्र है ना, वो पुरुगुप्त, भट्टार्क जिसके बारे में बताया, और ये अनंत देवी, तो तीनों मिलकर क्या करते हैं, षड्यंत्र बनाते हैं और षड्यंत्र बनाकर जो कुमारगुप्त अर्थात सम्राट है उसको मार देते हैं। सम्राट के परम शुभ चिंतक जो कुछ लोग थे, जैसे कि पृथ्वी सेन, महाप्रतिहार, दंडनायक, वो क्या कर लेते हैं, आत्महत्या कर लेते हैं। ऐसी स्थिति में स्कंदगुप्त विचलित हो जाता है, फिर भी लक्ष्य प्राप्ति करने की दिशा में वो अपनी पूरी शक्ति लगाकर जुट जाता है ना। दूसरा अंक का अगर बात करें तो दूसरे अंक में भी क्या है, स्कंदगुप्त अपने लक्ष्य के लिए प्रयासरत दिखाई देते हैं, है ना। जो दो जो प्रमुख समस्या, पहला गृह संघर्ष और दूसरा बाहरी आक्रमणकारियों से देश की रक्षा करना, है ना। तो गृह संघर्ष का पता तो उसे चल जाता है। जब उसे पता चलता है कि अनंत देवी और भट्टार्क मिलके क्या षड्यंत्र रचते हैं और किस तरह से महाराज की हत्या कर देते हैं। सिर्फ महाराज की हत्या ही नहीं करते, जो स्कंदगुप्त की माता है देवकी, तो देवकी का हत्या का भी ये षड्यंत्र करते हैं, है ना। लेकिन उसी समय स्कंदगुप्त पहुंच जाते हैं कुसुमपुर और वहां जाकर अपनी माता की रक्षा वो कर लेते हैं, है ना। इसके बाद दुश्मनों से सामना करने के लिए वह अपनी सारी सैन्य शक्ति को एकजुट करके राज्य प्राप्त करने में सफल सिद्ध होता है, उसे राज्य की प्राप्ति भी होती है। तीसरा अंक का अगर बात करें तो इस अंक में भट्टार्क, प्रपंच बुद्धि और अनंत देवी के षड्यंत्र का सामना उसे करना पड़ता है, है ना। स्कंदगुप्त और मातृगुप्त के द्वारा देवसेना की रक्षा करना। यहाँ पे इसको मैंने बहुत शॉर्टकट में लिखा है, लेकिन ये एक बड़ा प्रसंग है ना कि जो मालव राज्य है तो मालव राज्य पर हुनों का आक्रमण होता है और वैसे में ये अर्थात स्कंदगुप्त और मातृगुप्त ये मिलकर क्या करते हैं, देवसेना की रक्षा करते हैं, है ना। इसके बाद ही क्या है कि स्कंदगुप्त और देवसेना में प्रेम भी हो जाता है। साथ ही पश्चिमोत्तर सीमाओं से जो दुश्मनों का आक्रमण हो रहा था वो एक समस्या था। भट्टार्क का इधर धोखा दे देना, है ना, माने इन लोगों को पता था कि भट्टार्क तो हमारे दल में है, लेकिन जब पता चलता है कि नहीं ये तो अनंत देवी के साथ मिला हुआ है, तो यहाँ भी थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। युद्ध भूमि में दुश्मनों से मिल जाना भट्टार्क का, है ना, ये सब। लेकिन फिर भी अंततः क्या है, भट्टार्क को वो क्षमा कर देते हैं। तो इन सारी बातों को तीसरे अंक में दिखाया गया है। चौथे अंक की बात करें तो इस अंक में दिखाया गया है कि स्कंदगुप्त है वो विपरीत परिस्थितियों और षड्यंत्रों से लगभग अकेला ही जूझता हुआ दिखाई देता है, है ना। इस बीच उसकी माँ का भी क्या हो जाता है, स्वर्गवास हो जाता है, है ना। तो माँ का स्वर्गवास होने से भट्टार्क जो है, है ना, भट्टार्क ये भी, इसको भी काफ़ी शिक्षा मिलता है ना, इसको भी अपने गलती का एहसास होता है। इसको लगता है कि जब हम इन लोगों के विश्वासी थे तो हमें इस तरह का गलत कार्यों में संलग्न हमें नहीं होना चाहिए था। जो भी है वो क्या करते हैं, अब संघर्ष से विमुख हो जाते हैं, अर्थात वो षड्यंत्र से हट जाते हैं और अब आगे वो जितना दिन जीवित रहेंगे वो स्कंदगुप्त का साथ देने का ही प्रतिज्ञा करते हैं। इसी बीच प्रेम के क्षेत्र में भी कुछ परिवर्तन होता है। जैसे अभी हमने वर्णन किया कि स्कंदगुप्त और देवसेना के बीच प्रेम संबंध स्थापित हो जाता है, लेकिन ये विजया जो है, अर्थात जो हम लोग बोले क्या धन कुबेर की कन्या है ना, मालव राज्य के धन कुबेर की कन्या है, तो ये भी क्या है, स्कंद से आसक्त हो जाती है, है ना, और ये चाहती है कि देवसेना को किसी तरह से भी स्कंदगुप्त से अलग कर दिया जाए। लेकिन बाद में इसमें भी कई तरह का परिवर्तन आता है। ये कोई भी एक विचार में क्या है ना, उसमें स्टिक नहीं रह पाती है, बदलती रहती है। तो बाद में क्या है, ये मदद भी करती है, है ना, हुनों से भयभीत देवसेना को भी ये सहायता भी करती है और अनेक प्रकार के उलझन के बावजूद देवसेना के अनुराग के प्रति स्कंदगुप्त को सजग भी इसी में बताया जाता है इस अंक में, है ना। अर्थात बहुत कुछ परेशानियां आने के बाद भी दिखाया जाता है कि स्कंदगुप्त क्या है, देवसेना के प्रति आसक्त रहते ही हैं।
अब पांचवा और आखिरी अंक, तो इस अंक में अब भट्टारक के दक्ष सैन्य संचालन के कारण विपक्ष का महत्वपूर्ण गढ़ बिखर जाता है, है ना। तो भट्टारक अबिलो के साथ हो गए थे, तो जिससे क्या हो गया, दुश्मन माने क्या होते हैं, हार जाते हैं, है ना। हूण ये भी क्या है, छोड़ के भाग जाते हैं। अनंत देवी और धर्म संघों में विरोध की स्थिति उत्पन्न होती है, है ना। इधर पर्णदत्त के सहयोग से स्कंदगुप्त को धनराशि की भी उपलब्ध होती है। कह सकते हैं आर्यावर्त के गौरव की रक्षा भी होती है। इस तरह से वो जो बाहरी आक्रमण था तो बाहरी आक्रमण को जीत लेते हैं। अब जो गृह का जो अशांति था ना, तो जिस बात को लेकर अशांति था वो क्या था कि पुरुगुप्त को क्या बनाना, सम्राट बनाना और स्कंदगुप्त को वंचित रखना। तो अब स्कंदगुप्त भी यही चाहते थे, है ना, कि मैं निष्काम रहकर क्या करूं, अपने राज्य की सेवा करते जाऊं और जो राजा है तो उसका जो अनुज है, उसका जो भाई है, वो पुरुगुप्त को ही क्या है, राजा बना दिया जाए। तो वो क्या करते हैं कि पुरुगुप्त को ही वहाँ का राजा क्या कर देते हैं, घोषित कर देते हैं। इस तरह से जो पारिवारिक अशांति था तो उस पर भी वो क्या कर लेते हैं, विजय प्राप्त कर लेते हैं। इस तरह से इस अंक में अगर देखा जाए तो सारे प्रयास है ना स्कंदगुप्त के ये सफल होते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन सामाजिक सफलता पाने के बाद भी व्यक्तिगत जीवन के रूप में वो क्या है, उसकी अतृप्ति बनी रहती है, या फिर कह सकते हैं कि अतृप्त की पीड़ा से वो क्या है, त्रस्त ही है, है ना। देवसेना के चरणों पर वो अपना सर्वस्व लुटा सकते हैं, है ना। ऐसा सोच रखने वाले को भी क्या है, देवसेना इसलिए नहीं उपलब्ध हो सकी क्योंकि उसे मालव राज के सम्मान का बड़ा ध्यान था, है ना। इस तरह से इन दोनों का जो प्रेम है ये निष्काम प्रेम बनकर ही रह गया, है ना। और जो नाटक का अंत है तो आप कह सकते हैं कि ये दुखांत ही बना रहा। स्कंदगुप्त आंसू बहाता रह जाता है और स्कंदगुप्त के करुण उच्छ्वास से ही इस नाटक का अंत हो जाता है। तो इस प्रकार आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कर सकते हैं, चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।